हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो आज के हम इस वीडियो में करने वाले हैं class eighth Hindi chapter number eight, hasna mana hai. चुटकुले हास्य एवं व्यंग्य विवाद विनोद का एक सशक्त माध्यम है। चुटकुले का प्रमुख गुण यह होता है कि उनका उनका स्वरूप छोटा और संवाद छोटे छोटे होते हैं। चुटकुले पढ़ने और सुनने से हमारा तनाव दूर होता है। इस दृष्टि में चुटकुले तनाव दूर करने का सशक्त माध्यम है। तो यहाँ पे ये आपका चुटकुला स्टार्ट होता है। चूहा हाथी के पास गया और बोला, हाथी दादा हाथी दादा, क्या आप मुझे आपकी लुंगी दो दिन के लिए दोगे? हाथी बोलता है, तुम उसका क्या करोगे? चूहा बोलता है, मेरे बेटे की शादी में उसमें तंबू लगाने का काम आएगा। तो यहाँ पे जो दो जन होते हैं, एक हाथी होता है और एक यहाँ पे चूहा होता है। तो चूहा यहाँ पे हाथी से बोलता है कि हाथी दादा हाथी दादा, क्या आप मुझे आपकी लुंगी दोगे? तो यहाँ पे हाथी पूछता है कि तुम उसका क्या करोगे? तो चूहा आंसर देता है कि मैं अपने बेटे की शादी में इसके तंबू लगाऊंगा। नेक्स्ट चुटकुला है आपका, पता नहीं लोग महीनों बिना नहाए कैसे रहते हैं। यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछता है कि पता नहीं लोग नहाए बिना कैसे रहते हैं। तो यहाँ पे ये आंसर देता है, मुझे तो अट्ठाईसवें दिन ही खुजली होने लगती है, यानी कि ये ट्वेंटी एट दिन तक नहाता नहीं है। थर्ड चुटकुला है, ग्राहक और दुकानदार के बीच में यहाँ पे बातचीत हो रही है। तो यहाँ पे ग्राहक बोलता है, आपके पास टूथब्रश है? तो दुकानदार बोलता है, ब्रश नहीं है, पेस्ट है। उसको टूथब्रश चाहिए। तो यहाँ पे दुकानदार बोल रहा है पेस्ट है। ग्राहक बोलता है, अच्छा आपके पास पाउडर होगा? तो दुकानदार बोलता है, पाउडर नहीं है, क्रीम है। ग्राहक बोलता है, क्रीम नहीं चाहिए, टॉर्च मिलेगा? तो दुकानदार बोलता है, वह तो कल ही खत्म हो गई, मोमबत्ती है। फिर यहाँ पे ग्राहक बोलता है, खैर ताला तो होना ही चाहिए। दुकानदार बोलता है, हाँ है, दूँ? तो ग्राहक बोलता है, जी नहीं, उसे अपनी दुकान पर लगा कि आप घर पर आराम कीजिए। फोर्थ है, ये ऐसा दिखने वाला आदमी का नाम है चुन्नू, ठीक है, यहाँ पे ये चुन्नू है, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछता है, जहाँ ज़्यादा बारिश होती है वहाँ क्या पाया जाता है? तो ये बोलता है छाता। फिफ्थ है, तीन दोस्त आपस में गपशप कर रहे थे। यहाँ पे यहाँ पे तीन दोस्त होते हैं, ठीक है, यहाँ पे थ्री फ्रेंड्स होते हैं। प्रश्न हुआ कि किसी दिन सोकर उठने पर हमको यह पता चले कि हम लखपति बन गए तो हम क्या करेंगे? तो फिर ये जो पहला वाला है वो बोलता है कि मैं तो सीधे पेरिस जाऊंगा और खूब मज़े करूंगा। दूसरा वाला बोलता है मैं किसी लाखप्रद कारोबार में रुपया लगाऊंगा। और ये जो तीसरा वाला बोलता है वो यह बोलता है कि मैं तो फिर सो और सोने की कोशिश करूंगा और जब तक मैं करोड़पति न बन जाऊं तब तक सोना चाहूँगा, ठीक है।
सिक्स नंबर है, भूत वर्तमान और भविष्य से तुम क्या समझते हो? ये जो टीचर है वो इससे पूछ रहे कि भूत वर्तमान और भविष्य से तुम क्या समझते हो? तो यहाँ पे ये बोलता है कि जी मेरे दादाजी हमारे भूत हैं, मेरे पिताजी वर्तमान हैं और मैं उनका भविष्य हूँ। अब यहाँ पे प्रश्न, रेल किराया इतना बढ़ जाने पर भी यात्रियों की संख्या में वृद्धि हो रही है, इसका कारण बताइए। तो उत्तर है, इसका कारण यही है कि हर आदमी यही सोचता है कि अगले साल किराया और बढ़ जाएगा, इसलिए अभी यात्रा कर ली जाए। शिक्षक ने सभी छात्रों को घास खाती हुई गाय का चित्र बनाने के लिए कहा। सभी चित्रों, सभी छात्र चित्र बना रहे थे। कल्पेश ने अपना पन्ना कोरा छोड़ दिया था, यानी कि एकदम खाली छोड़ दिया था। तो शिक्षक ने कल्पेश से पूछा, कल्पेश इस चित्र में घास कहाँ है? कल्पेश बोलता है, घास तो गाय खा गई, इसलिए घास मैंने नहीं ड्रॉ किया। शिक्षक बोलता है, अच्छा तो गाय कहाँ है? तो कल्पेश बोलता है, गाय तो घास खाकर चली गई, इसलिए गाय भी नहीं ड्रॉ किया। अब यहाँ पे नेक्स्ट चुटकुला है, लास्ट चुन्नू, यस इसको चुन्नू, ठीक है, ये चुन्नू है और यहाँ पे ये उनकी मम्मी है, सॉरी मम्मी नहीं, उनका दोस्त है। मम्मी से ज़्यादा मुझे पापा का चाटा पसंद है। यहाँ पे चुन्नू बोलता है कि मम्मी से ज़्यादा मुझे पापा का चाटा पसंद है, तो उसका दोस्त बोलता है क्यों? तो फिर वो बोलता है क्योंकि मुझे पाप, क्योंकि पापा प्रति चाटा मुझे पाँच रुपया देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका चैप्टर ओवर होता है। वीडियो अच्छा लगा इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं मैं, जय हिंद, जय भारत।